हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो, आज जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये RUNES READING होगी, full moon स्पेशल, ठीक है। वैसे यूजुअली मैं हमेशा CANDLE WAX READING करती हूँ, बट आज पता नहीं क्यों मेरे इंट्यूशन ने कहा कि RUNES READING करनी चाहिए। सो, मैं हमेशा अपने इंट्यूशंस और अपने दिल की सुनती हूँ, तो पता नहीं आया फीलिंग तो कर रही हूँ, ठीक है। सबसे पहले बता देती हूँ ये full moon की रीडिंग के बारे में। ये देखो full moon होगा FEBRUARY में, वर्गो की जो राशि है उसमें, ठीक है। हर बार एक राशि होती है, ठीक है। एक, एक राशि में कोई ना कोई बोलते ना मून की एलिमेंट या एनर्जी जाती है, तो इस बार जो है full moon वर्गो राशि में जाएगी, ठीक है। बट इस full moon से आप सभी पर क्या असर आएगा? सबसे ज़्यादा किस राशि पे सबसे ज़्यादा असर आएगा? ऑब्वियसली वर्गो राशि पे सबसे ज़्यादा इसका असर देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर स्लोली स्लोली बाकी राशियों पे जो है थोड़ा सा फेड होते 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 जाएगा। मतलब रिफ्लेक्शन मैंने लास्ट टाइम आपको full moon के दौरान बताया था कि कैसे रिफ्लेक्शन स्लोली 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 और कम होता जाता है। अब जैसे वर्गो राशि में बहुत ज़्यादा होगा, उसके बाद लिब्रा राशि में उससे समझो बीस परसेंट कम होगा, दस परसेंट परसेंट कम होगा, फिर उसके बाद जो है स्कॉर्पियो राशि में और दस परसेंट कम होगा, ठीक है। उसके बाद धनु राशि में तीस प्रतिशत कम हो जाएगा। तो इस तरह है कि रिफ्लेक्शन धीरे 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 कम होकर समझो लियो राशि तक जब आएंगे तो एकदम रिफ्लेक्शन पाँच परसेंट दस परसेंट रह जाता है, ठीक है। तो हर किसी को इसका रिफ्लेक्शन लाइक उनकी राशि अनुसार फील होता है, कुंडली अनुसार भी फील होता है, ठीक है। इसका रिफ्लेक्शन किसी के लिए बहुत अधिक होता है, किसी के लिए बहुत कम होता है। लेकिन इस बार का full moon आप लोगों के आखिर क्या रिफ्लेक्शन क्रिएट करेगा, यानी कि क्या चीज़ें चेंज करेगा आपके अंदर, अंतर्मन में क्या परिवर्तन आ सकते हैं। एक ही सिंपल चीज़ होने वाली है इस वर्गो full moon के चलते, ठीक है। वर्गो full moon कह रही हूँ क्योंकि आप लाइक समझेंगे, याद रखेंगे, FEBRUARY का महीना, ओके। ये इसको बोलते हैं स्नो स्नो full moon, ठीक है। और उसके अलावा सॉरी अगर मैं रुक जा रही हूँ तो मैं एक्चुअली याद कर रही हूँ आप लोगों को क्या क्या चीज़ें मैं बता सकती हूँ, क्या क्या चीज़ें मैं बोल सकती हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा इसे कॉम्प्लिकेटेड नहीं करूँगी, ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगी, वरना आप बोलोगे कि अच्छा ये एक्यूनस क्या होता है, ये क्या होता है, मतलब कंफ्यूज हो जाओ तो हो जाओगे। तो मैं सोच रही हूँ कि मेरे को आपको क्या क्या पॉइंट्स देने हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ कि स्नो मून होता है, स्नो full moon, और इस full moon में आप लोगों की लाइफ में क्या बिहेवियर या पैटर्न चेंज होगा। सिर्फ एक पैटर्न ज़्यादा देखने को मिलेगा। आप बार बार सोचेंगे आखिर इस धरती पे हम क्यों आए, ठीक है, आखिर इस धरती पे हम आए क्यों हैं, रीज़न क्या है इस धरती पे पैदा होने का। और ये सोच ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छे सर्कमटेंसेस में आप बदल जाएगी, या लाइक ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छी चीज़ें घटित होंगी इसलिए आप एकदम से सोचेंगे अच्छा मैं आखिर क्यों आया इस धरती पर। डेफिनेटली कोई ना कोई ऐसी घटनाएं आपके साथ घटित होंगी जिसके बाद आप ऐसा सोचेंगे यार ये ज़िंदगी मैं क्यों जी रहा हूँ और आखिर इस धरती पर मैं क्यों आया हूँ, ठीक है।
अब कुछ लोग इसे बहुत नेगेटिवली लेंगे कि अरे दीदी ये तो बहुत आप गलत चीज़ बता रहे हो और ख़राब चीज़ बता रहे हो कि यार इतना डिप्रेशन हो जाएगा क्या। नहीं यार, हर किसी का डिफर्ड है, हाँ, हर किसी का अलग है। किसी किसी की अब देखो कुंडली में स्पिरिचुअलिटी का या केतु का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होगा तो वो व्यक्ति सिर्फ स्पिरिचुअली लेवल पे सोचेगा डीप इनसाइट में कि यार इस धरती में मैं क्यों आया। लेकिन जिन लोगों की एनर्जी में डिप्रेशन की एक्टिविटी या चंद्र की दशा जो है वीक होगी या बहुत ज़्यादा हैवी शेडो रिफ्लेक्शन आ रहा होगा तो वो लोग स्ट्रेस के साथ, डिप्रेशन के साथ ये बातें सोचेंगे। स्ट्रेस डिप्रेशन के साथ क्यों सोचेंगे भाई? ऐसा नहीं कि भगवान आपका दुश्मन है। भगवान आपके जीवन में जो भी चीज़ें घटित करता है ना उसका एक रीज़न होता है। आपकी लाइफ में कोई लोएस्ट मोड लाना और प्रॉब्लम्स क्रिएट करना या इमोशनली आपका डिस्टर्ब हो जाना, वो सिर्फ आपको ये यूनिवर्स समझाने की कोशिश कर रहा है कि या तो तेरी पाथ में कोई गलती है, तू अपना पाथ सही पकड़ नहीं रहा है, या उस पाथ पे तू क्यों है, तेरा वो उद्देश्य क्यों आया, या वो तेरी दिन क्यों आया जहाँ पर तू इमोशनली इतना डिस्टर्ब हुआ, डिप्रेस हुआ, ये समय क्यों आया, क्या परिवर्तन करने की जरूरत है और कैसे तुझे उद्देश्य तक जाने की जरूरत है, ये तुझे समझना होगा। सो, कई बार हम उस सर्कमटेंसेस में नहीं समझ पाते और भगवान को ब्लेम कर रहे होते हैं कि भगवान तूने किया, ये सब तेरे कारण है, सबका दोषी तू है, तू है, तू है, तू है, तूने पाप किया। तो कई बार हम लोग जो है ब्लेम करते हैं भगवान को फॉर ऑल दिस, बट वो कहते हैं ना जो होता है अच्छे के लिए होता है, ठीक है। तो जो होगा अच्छे के लिए ही होगा। सो, इसका रिफ्लेक्शन मैंने कहा वर्गो में सबसे ज़्यादा होगा और स्लोली स्लोली बाकी राशियों पे कम हो जाएगा, ठीक है। लियो पे तो काफ़ी कम देखने को मिलेगा, लियो राशि में बहुत ही कम देखने को मिलेगा, ठीक है। सो, दीदी अलग अलग सब राशि का अगर बता देते, नहीं बताऊंगी, चुपचाप बैठो अपने <laughs> काम से काम करो, रीडिंग देखो और जाओ यहाँ से। अरे यार इतना डिटेल में मैं बताऊंगी ना काफ़ी लोग तंग हो जाते हैं, बोलते हैं अरे दीदी क्या आप इतना लाइक इतना समझा रहे हो, हमें तो समझ में नहीं आ रहा, सर के ऊपर से जा रहा है। क्योंकि बीच में भी मैंने कुछ स्पिरिचुअल कनेक्शंस के बारे में बातें करी तो सबके सर के ऊपर उड़ गया और सबने बोला दीदी कुछ समझ में नहीं आया, पता नहीं आप क्या बोल रहे थे। लेकिन जो स्पिरिचुअलिटी का ज्ञान रखते थे उन लोगों को सब बातें समझ में आ गई, ठीक है। सो इसीलिए अब थोड़ा सा इसको शॉर्ट में कर रहे हैं। RUNES READING के जरिए देखेंगे आपके पार्टनर के मन में क्या चल रहा है आज, UNKI FEELINGS क्या है, ठीक है। और मैं एंड में आप सभी राशि के लिए एक एक कार्ड जरूर निकालूंगी, ठीक है। देखेंगे full moon में क्या एक्सपेक्टेड है या full moon की एनर्जी या एडवाइस क्या है डिवाइन एनर्जीज की तरफ से, ठीक है। So let's start with the reading. जल्दी से अपने पार्टनर का ध्यान कर लो। आप जिस व्यक्ति से डील कर रहे हो वो व्यक्ति टॉरस राशि के हैं, लियो राशि के हैं, जेमिनी है, लिब्रा है, यहाँ पर कर्क राशि है, धनु राशि है, जेमिनी अगेन दिख रहा है, ओके। बर्थ नंबर्स में नाइन दिख रहा है, एट दिख रहा है, एट दिख रहा है, टेन दिख रहा है, इलेवन दिख रहा है और एटीन दिख रहा है, ओके। ये कुछ नंबर्स रिफ्लेक्ट हुए हैं और यहाँ पर मुझे अल्फ़ाबेट्स भी रिफ्लेक्ट हुए हैं। ए अल्फ़ाबेट बहुत ज़्यादा दिखा है, A, A for apple, apple वाला अल्फ़ाबेट ज़्यादा दिख रहा है और दूसरा है अल्फ़ाबेट एन, ठीक है। N, N for Neeta, N for Nakul, N for nose, ठीक है, वो वाला N, okay. I hope you got it. So यहाँ पर जो एनर्जीज आपके पार्टनर की करंट दिख रही हैं full moon की एनर्जीज के हिसाब से, यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है इमोशनल ओवर थिंकिंग से गुजर रहे हैं, किसी तरीके का डिप्रेशन है, एंजाइटी है, ओवर थिंकिंग है, जो कहीं ना कहीं आपसे कंसर्न्ड है, जो आपसे लेन देन में है। और यहाँ पर इमोशनल लेन देन की अगर मैं बात करूँ तो क्लियरली मुझे दिख रहा है कि ये व्यक्ति आपके बारे में बहुत ज़्यादा इमोशनल सोच विचार कर रहे हैं। देख रहे हैं क्या क्या कर रहे हैं, यूनिवर्स मुझे क्लैरिफाई करें। यस, ये व्यक्ति कहीं ना कहीं पास्ट की मेमोरीज को बहुत याद कर रहे हैं और आपकी तरफ एडिक्शन महसूस कर रहे हैं। ये व्यक्ति आपकी तरफ एडिक्शन महसूस कर रहे हैं, यानी कि तड़प है, इच्छा है, आपको ना देख पाने का दुख है, आपके ना होने का दुख है। और यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहा है पास्ट की एनर्जी। पास्ट की एनर्जी यानी कि पास्ट की बातें या पास्ट का समय याद कर रहे हैं, आपके साथ बिताए हुए लम्हे याद आ रहे हैं। आपको कहीं लाइक बैठा हुआ देखते थे, वहाँ देख, वहाँ उस जगह को लाइक उस सीट को या उस बेंच को या उस प्लेस को देख रहे हैं तो खाली खाली सी लग रही है, या हो सकता है रूम में कहीं आप थे, वो रूम खाली खाली लग रहा है, और वो जगह, वो प्लेस जहाँ पर ये विजिट करते थे आपके साथ, वो जगह थोड़ी सी एक होता है डिस्टर्बेंस है, इमोशनली डिस्टर्ब्ड है, डिप्रेस्ड है, लो फील कर रहे हैं, आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आपको इतना याद कर रहे हैं कि आप सोच नहीं सकते, आपको बहुत याद कर रहे हैं। हम्म, वो गाना है ना, दिल का दरिया बह ही गया, पता नहीं क्यों वो गाना ना मेरे को एकदम से वो फीलिंग में आया, बहुत टाइम से मैंने तो सुना नहीं है, लेकिन पता नहीं क्यों बैक ऑफ द माइंड वो चलने लगा जब मैंने आपको कहा ना इमोशनल है, तो शायद वो गाना या तो ज़्यादा सुन रहे हैं या अपनी प्रीति को याद कर रहे हैं या कबीर कबीरा सिंह बन गए होंगे, भगवान जाने। एडिक्शन दिख रहा है, हो सकता है कि कुछ खाना पीना भी बढ़ा दिया है, खाना पीना मतलब समझ रहे हो ना, उस तरीके के लक्षण बढ़ चुके हैं उल्टे सीधे खाने पीने की। अगर एडिक्शन या कोई गलत आदतें हैं तो समझ लो कि भाई ये चालू हो चुका है इनके अंदर। यहाँ पर क्लियरली ऐसा दिख रहा है कि ये व्यक्ति, यार मनास की एनर्जी क्यों आई है आप लोगों के लिए? यूनिवर्स मुझे मनास की एनर्जी का रिप्लाई करें। ओके, ये व्यक्ति आपको लाइक आपको सबोटाज करने के लिए रिग्रेट कर रहे हैं। इन्हें लग रहा है इन्होंने जल्दबाजी करी और आपको तुरंत सबोटाज कर दिया। सबोटाज यानी कि आपको ब्लॉक किया या आपका नंबर डिलीट किया या आपको इग्नोर किया। इनको लगता है इन्होंने जल्दबाजी करी ये सब करने में, इन्होंने बहुत जल्दबाजी कर दी और आपको सबोटाज कर दिया, और इनको अब उस चीज़ का रिग्रेट हो रहा है। अब इन्हें लग रहा है कि वो चीज़ इनको नहीं करनी चाहिए थी, इतनी जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए थी। full moon से ना थोड़ी सी एनर्जी में रिफ्लेक्शन चेंज हो रहा है। वैसे मैं देखो, मैं वैसे भी अगर जनरल प्रेडिक्शन के हिसाब से अगर मैं बात करूँ ना, जनरली अगर बता दूँ सब राशि का, तो FEBRUARY महीना वैसे भी सब राशियों में सब पार्टनर वार्टनर को लेकर इश्यूज थे ही, वो एक्सपेक्टेड ही था। तो अगर आप लोग सोच रहे हो ना कि अरे दीदी रीडिंग्स में ऐसा आ रहा है और लाइक होता है ना कि on and off switch off बोलते ना ऑप्शन हो रहा था, कभी एकदम से पार्टनर बहुत हैप्पीएस्ट जोन में, कभी एकदम से लोएस्ट जोन में, कभी लग रहा है स्टैंड लेंगे, कभी लगता है नहीं लेंगे, तो वो ऑन एंड ऑफ की स्थिति FEBRUARY महीने के थी ही कि भाई वो एक्सपेक्टेड ही था, प्लान्स की ऐसी ही पोजीशन थी। मार्च महीने में मेन जो है शुरू होगा खेल। खेल क्यों कह रही हूँ, समझ लो मार्च के महीने में या रिश्तों का अंत हो जाएगा पूरी तरह से, जो रिश्ते आपके उनके साथ है वो ख़त्म हो जाएंगे कंप्लीटली, आप या वो आगे बढ़ जाएंगे, या उस रिश्ते में लाइक वापस से एक फ्रेश स्टार्ट होगी। पर जो भी होगा वो मार्च के एंडिंग के महीने में होगा।
ठीक है। मैं मोटा मोटा आपको बता रही हूँ, मोटा मोटा जो थोड़ा थोड़ा रहता है, नॉलेज रहना चाहिए, फिर वरना बोलोगे अरे दीदी ये हमारे साथ ये रीडिंग में ऐसा क्यों हो रहा है, वो क्यों हो रहा है, या बुरा ही क्यों आ रहा है, या इतना अच्छा आ रहा है तो हो क्यों नहीं रहा है। तो समझा रही हूँ, मोस्टली प्लैनेट की पोजीशन है, ऐसा कोई आपको गाइड नहीं कर रहा है, मैं आपको आइडिया दे दे के रख रही हूँ। तो ये व्यक्ति कहीं ना कहीं रिग्रेट कर रहे हैं उस चीज़ पे जिस पे इनको लग रहा है कि इन्होंने जल्दबाजी कर दी है आपको सबोटाज करने और अपनी ज़िंदगी से निकालने में। इनको इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए थी। और इनको लगता है कि एक होता है ना कि इनको लगता है कि इन्होंने उस वक्त एकदम राइट डिसीजन लिया था, बट अब इनको ऐसी फीलिंग आ रही है कि नहीं यार मैंने जल्दबाजी में बहुत गलत कर दिया, वो स्टेप मुझे नहीं लेना चाहिए था, उस स्टेप को मुझे अवॉइड करना चाहिए था। यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर पिछले लंबे टाइम से ना अपने दिमाग से ऐसे सोच रहे हैं कि यार मेरे को क्या इस इंसान से बात करनी चाहिए, क्या ये इंसान उस लायक है कि मुझे इससे बात करनी चाहिए, क्या मुझे इसके साथ पैचअप करना चाहिए, क्या मैं इसके बिना सर्वाइव कर पाऊँगा, मेरी ज़िंदगी में जी पाऊँगा, क्या मुझे जाकर चीज़ें ठीक करनी चाहिए या उसका इंतज़ार करना चाहिए। तो कन्फ्यूजन है, बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि आपके पार्टनर भी, लड़का है, लड़की है, स्त्री है, पुरुष है, मायने नहीं रखना रखता, बहुत स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि आपके पार्टनर भी tarot रीडिंग्स पिछले कुछ टाइम से बहुत देख रहे हैं या अपनी जर्नी को लेकर इन्हें कोई जानकारी मिली है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर स्पिरिचुअलिटी रिप्रेजेंट हो रही है, जो रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये एकदम डीप थॉट में चले गए और इन्हें लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझे कोई स्टेप लेना था जो मैंने नहीं लिया है, कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझे कुछ ऐसा करना था जो मैंने नहीं किया है, इस रिश्ते में मुझे क्या करना चाहिए वाला क्वेश्चन इनके माइंड में आ चुका है कि यार मैं ऐसा क्या करूं और मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं मैं जाऊं और बाद में मुझे लगे कि यार ये डिसीजन भी मैंने घाई में लिया, जिस तरह मैंने सबोटाज करने का, निकाल फेंकने का जल्दी जल्दबाजी, कहीं ऐसा तो नहीं मैं जाने के बाद इस चीज़ का रिग्रेट करूं। यहाँ पर आपके पार्टनर ऑब्स्टेकल ये है कि वो आपके बिना रह नहीं पा रहे हैं, वो आपके बिना सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन मैं आपको पहले ही बोल रही हूँ, समझो मार्च के सिक्स्थ तक, लगभग मार्च के सिक्स्थ तक इनकी एनर्जी में स्विच स्विच होता रहेगा, ये फ्लक्चुएट करेंगे बार बार। इनकी एनर्जी में कभी बहुत लव, कभी एकदम से गायब, फिर फिर लव, फिर गायब, फिर ऐसा चलता रहेगा। जो लोग रिलेशनशिप में हैं वो ऑन एंड ऑफ का सामना भी करेंगे, नो कॉन्टैक्ट में नहीं, जो लोग लाइक रिलेशनशिप में बातचीत होती है वो ऑन एंड ऑफ सिचुएशन का सामना बहुत करेंगे इस महीने, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट में हो तो ये समझ लो कि इनकी फीलिंग्स बिल्कुल प्रेडिक्टेबल नहीं रहेंगी, आप प्रेडिक्ट ही नहीं कर पाएंगे कि लाइक आपको लगेगा बस अब ये एक्शन ले रहे हैं, अब चीज़ें ठीक होगी, अगले ही दिन फिर देखोगे कि मनुष्य शक्ल बना ली है, एकदम ऐसा है कि भाई गालियाँ दे रहे हैं और सोच रहे यार इसने ऐसा मेरे साथ क्यों किया। बेसिकली इनका कंट्रोल इनके अंदर नहीं है, ऐसा मैं क्लियरली आपको बता देती हूँ। बट ऑब्स्टेकल ये है कि ये आपके बिना रह नहीं पा रहे हैं, ये रहना चाहते हैं पर रह नहीं पा रहे, इनका दाना पानी आपके बिना नहीं कट रहा है और इनको बहुत उसके वजह से एक मतलब चिढ़ हो जाना, इरिटेशन होना, वो वाली एनर्जी फील हो रही है। यहाँ पर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि इनका, इन्होंने बहुत ज़्यादा खुद को कंट्रोल कर रखा है।
एक होता ना कि एक्सक्यूजेज और बहाने देकर ऐसा बना लिया कि नहीं यार ये फलाना रीज़न से मुझे नहीं जाना चाहिए, ये फलाना वो दिक्कत है इसलिए मुझे नहीं जाना चाहिए, या इस इंसान का रिएक्शन ऐसा होगा इसलिए मुझे नहीं जाना चाहिए। लाइक बहाने दस खड़े कर लिए आपने, कुछ नहीं भी किया होगा तब भी बहाने चल ही रहे हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम ईगो का नहीं है, मैं ये बात कह दूंगी कि आपके पार्टनर को ईगो का प्रॉब्लम यहाँ मुझे नहीं दिख रहा है। यहाँ मुझे क्लियरली दिख रहा है कि वो आपको अप्रोच करना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, बात करनी है, मन बहुत ज़्यादा है और आपको हर जगह हर एक कोने कोने में देख रहे हैं, मिस कर रहे हैं, आपकी याद आ रही है और tarot रीडिंग्स इसलिए बहुत ज़्यादा देख रहे हैं या स्पिरिचुअल रिलेटेड चीज़ें स्टडी कर रहे हैं। बट समवेयर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इस इंसान को ऐसा लग रहा है कि मैं बस जल्दबाजी ना करूं और इस रिश्ते में ऐसा ना हो कि मैं फिर इन्वॉल्व हो जाऊं और बंदी को भी इन्वॉल्व कर दूं या बंदे को भी कर दूं और बाद में हम दोनों ही हर्ट हो रहे हैं, बाद में हम दोनों ही दुखी हैं और हम दोनों सोच रहे हैं माथा पीट कर कि ये हमने क्यों किया, क्योंकि इनको लग रहा है इनका जल्दबाजी का डिसीजन बहुत बेकार रहा है इससे पहले। इन्होंने पहले भी फास्ट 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 चीज़ें डिसाइड कर ली और सोचा नहीं, अब ये सोचना चाहते हैं। जब सोचना चाहिए था तब नहीं सोचा, अब जब नहीं सोचना चाहिए तब सोच रहे हैं। अजीब पागल है। <laughs> तो यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि डिवाइन एनर्जीज का इंटरवेंशन होने के वजह से उनकी इन्वॉल्वमेंट, डिवाइन एनर्जीज यानी कि आपके यूनिवर्स की इन्वॉल्वमेंट के चलते उनको जो है आपको लेकर बहुत ज़्यादा गहरे थॉट्स आना शुरू हो चुके हैं और वो कहीं ना कहीं आपको बहुत मैडली बैडली मिस कर रहे हैं और वो कहीं ना कहीं फियर ऑफ लॉस से गुजर रहे हैं। उन्हें लग रहा है सब खत्म हो जाएगा, सब बिगड़ रहा है, सब बेड़ा गर्क हो जाएगा, उन्होंने ऑलरेडी बहुत लेट कर दी है और उन्हें लग रहा है कि और ज़्यादा देर होने वाला है। फियर ऑफ लॉस इनके ऊपर हावी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये इनके फादर का भी प्रॉब्लम है। ये अपने फादर से या आप दोनों में कास्ट का कोई इशू है जिसके वजह से भी ये डर रहे हैं और आपको अप्रोच नहीं कर रहे हैं। यानी कि इनको लग रहा है इनके फादर जो है इनके कान मरोड़ेंगे और या तो इनको डंडे पे डंडे पड़ेंगे या कास्ट वगैरह सोसाइटी इनको जो है एकदम वो कर देगी, निष्काश निश मतलब वो वर्ड भी नहीं आ रहा है, निष्कासित कर देगी। हाँ देखो मैंने बोल दिया, निष्कासित कर देगी, यानी कि तड़ी पार कर देगी और बोलेगी निकल जाओ हमारी सोसाइटी से। तो ये एक सोसाइटी का भी स्ट्रेस है इनके ऊपर। तो चांसेस है क्लियरली ये अपने थोड़ा सा अपने एल्डर से डर रहे हैं। और डरने का मतलब ये नहीं कि अरे एकदम इतने भी ऐसे नहीं कि लोएस्ट है कि बिल्कुल कुछ नहीं कर पा रहे। डरना मतलब ये सब समझ सकते हो कि आउट ऑफ रेस्पेक्ट, नहीं चाहते कि उनके पिता की नज़र में नीचे गिर जाएं, नहीं चाहते कि लोग हंसी ठिठोली करें, लोग मजाक बनाएं। उनको लगता है कि वो प्यार जो है वो सिर्फ वो समझ सकते हैं, आप समझ सकते हैं, दस लोग नहीं समझ पाएंगे कि आप लोग दोनों का रिश्ता कैसा है, कनेक्शन कैसा है। आपने कभी भी नोटिस किया होगा ना, जब आपने अपनी दोस्त को सुलेखा, रेखा, मीना, चीना जिसको भी बता रहे होंगे, तो जब आप उनको बता रहे होंगे आपने कई बार देखा होगा उनके एक्सप्रेशन अजीब हो जाते होंगे। वो कई बार खुश होकर दिखा भी रहे होंगे तब भी, भी आपको लगता होगा यार ये कितना प्रिटेंड कर रहे हैं, ये खुश तो है नहीं, ये प्रिटेंड कर रहे हैं, है ना। तो वो क्यों होता है? क्योंकि वो आपको जज कर रहे होते हैं मन ही मन। तो आपके पार्टनर का भी यही थॉट है कि भाई दिखेगा दिखेगा कुछ और होगा कुछ, और ये इतना आसान नहीं है भाई। तुम उनकी जगह पर रहो तो तुम्हें लगेगा कि नहीं यार बहुत डिफिकल्ट है। आज तुम उनकी जगह पे नहीं हो तो तुम्हें लग रहा है ओह बहुत आसान तो है, एक झटका ही तो लगता है, सामने वाले को जवाब देना है, इतना क्या डर लग रहा है। एक होता है ना कि आप लोग का अलग ही थॉट चल रहा होता है। आप उनकी जगह पर रहकर देखो, क्योंकि इनके पीछे ऐसा दिख रहा है बाकायदा एल्डर्स हैं, लोग हैं, एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और एक अच्छी बात यह है कि आपने एक ऐसे इंसान से प्रेम किया है जो इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की तरफ देखता है या देखती है और उन्हें लगता है कि यार एक ये भी मेरी जिम्मेदारी और इस जिम्मेदारी से मैं मुंह कैसे मोड़ लूँ, भाई ये तो मैं अपने स्वार्थ में आकर अपनी जिम्मेदारियां कैसे तोड़ दूँ या ये कैसे सत्यानाश कर दूँ। अब इतना आएगा मेरे को एक बड़ा सा कमेंट वाला मैसेज जिसमें ना कुछ धर्म पत्नियां मुझे मैसेज करेंगी कमेंट में कि इसने ऐसा किया, क्या मेरी तरफ उसकी जिम्मेदारी नहीं थी, ये मेरा भी तो पति था। तो भाई मैं जनरल रीडिंग कर रही हूँ, ठीक है, इमोशनली इस चीज़ को ट्रिगर्ड मत कर लो अपने ऊपर। मैं सिर्फ वो रीड कर रही हूँ जो मैं देख पा रही हूँ। जब आप लोगों की रीडिंग करूँगी, मे बी पर्सनल रीडिंग होगी तो पता चलेगा, या जैसे कि आप लोगों के बारे में रीड करेंगे तो आइडिया लगेगा। फिलहाल इनकी एनर्जीज को देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं इमोशनली बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे हैं और किसी तरीके की लक बदलने का, समय बदलने का, परिवर्तन होने का इंतज़ार कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है जैसे चीज़ें खुद ही खुद ही एकदम से मैजिकली क्रिएट होंगी और ये आपको आकर्षित कर रहे हैं। क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि ये व्यक्ति आपको अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए कोई पैतरेबाजियां कर रहे हैं। I don't think so कि ब्लैक मैजिक होगा, बट यहाँ पर क्लियरली मुझे ऐसा दिख रहा है कि हंड्रेड परसेंट मैनिफेस्टेशन तो ज़रूर यूज़ किया इन्होंने। मैनिफेस्टेशन मतलब वो प्रतिक्रिया है जिससे आप इनसे और आकर्षित हो। अब ऐसा भी हो सकता है कि ये व्यक्ति जानबूझ के नहीं कर रहे हैं, हर जगह आपको महसूस कर रहे हैं अगल बगल में, तो आप उनको, उनकी याद को महसूस कर पा रहे हो, इसलिए आप इनकी तरफ आकर्षित हो रहे हो, ऐसा भी हो सकता है। बट क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि ये व्यक्ति जो है आपको अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी यादों के ज़रिए, मैनिफेस्टेशन के ज़रिए ये चाहते हैं कि आप वापस आ जाएं। ये व्यक्ति आपके बिना ऐसा नहीं है कि सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, पैसे नहीं है या लुट-पुट गए, बर्बाद हो गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा क्लियरली दिख रहा है, बस इनका मन अब पिछले कुछ टाइम से काम में नहीं लग रहा है। ये काम करना चाहते हैं, करने के लिए बहुत काम पड़ा है, लोगों लोगों का प्रेशर बना हुआ है, लेकिन उस काम में अब इनका मन नहीं लग रहा है क्योंकि इमोशनली ये बहुत लो फील कर रहे हैं। क्लियरली इनकी एनर्जी में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं आपको लेकर बहुत एक्साइटेड होते हैं जब वो आपके बारे में सोचते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, पर उनकी आंखें भी नम हो जाती हैं। क्लियरली ऐसा दिख रहा है कि मन भी ख़राब होता है, आंखें भी नम होती है, पर दिखाने के लिए ना दिखा नहीं सकते। हिम्मत बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है आपके पार्टनर एक्चुअली। वो इमोशनली खुद को एक्सप्रेस करने में ना बहुत झिझक महसूस करते हैं। हो सकता है पहले बहुत महसूस किया हो दिल से, लेकिन अब नहीं महसूस कर पाते। अब उनको आप बोलोगे भी ना कि क्या हो गया, क्या बातें परेशान कर रही हैं, किस बात से बॉदर्ड हो, तो आप नोटिस करोगे कि इंसान कुछ बोल ही नहीं रहा है, बोल ही नहीं पाएगा या बोल ही नहीं पाएगी, क्योंकि उन आप देखोगे स्माइल कर रहे हैं नॉर्मली, लाइक हाँ सब ठीक है, पर अंदर से ये टूट रहे हैं, अंदर से ये कैसे ना नहीं चाहते कि एक होता है ना कि पेनफुल एक्टिविटी है, अकेलापन है, और नहीं चाहते कि भाई आपको दिखाना, लाइक ये आपको ही नहीं किसी को भी दिखाना नहीं चाहते इस बात को। आ, सामने से बहुत पावरफुल और गोल ओरिएंटेड और बड़े प्रैक्टिकल बनते हैं आपके पार्टनर या बनती हैं, बट अंदर से टूट चुके हैं काफ़ी ज़्यादा। ब्लैंक एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि फ्यूचर you never know, कुछ भी हो सकता है <laughs> यूनिवर्स आपको। मैं पिछली कौन सी एक और रीडिंग हुई थी जिसमें मैंने देखा था डिवाइन एनर्जी जवाब ही नहीं दे रही थी मुझे कि भाई हम बताएंगे ही नहीं फ्यूचर, तुम सबको बता दोगी और फिर ये लोग सब रेडी हो जाएंगे मन में आस रखकर। <laughs> तो अच्छी बात है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखते हैं एक एक राशि के अनुसार क्या रिवॉर्ड्स और गिफ्ट एक्सपेक्टेड है आप लोगों के लिए, ठीक है। रुको मैं देखती हूँ कौन सा डेक। हम्म, यूनिवर्स मुझे बताएं हर राशि के अनुसार एरीज से लेकर मीन राशि तक सीरीज में मुझे बताएं क्या एक्सपेक्टेड है full moon के लिए इनकी लाइफ में, full moon का इफेक्ट इनके ऊपर क्या होगा। ब्लेसिंग नहीं बोल रही हूँ, हाँ, फिर वरना बोलोगे इस औरत को ब्लेसिंग नहीं मालूम क्या होता है। हाँ, कुछ ऐसे नेगेटिव कमेंट्स लिखते हैं। यूनिवर्स मुझे बताएं। अच्छा, स्पेल जार्स का आ, किसी को वर्कशॉप करना है, लव स्पेल जार्स होते हैं, मैग्नेट होता है, ये मैग्नेट बोल रही हूँ, <laughs> मनी मनी मैग्नेट का स्पेल जार होता है और सेल्फ हीलिंग के स्पेल जार्स होते हैं। जिनको वर्कशॉप करना है, दिया गया जो स्क्रीन पे नंबर है उस पर व्हाट्सअप कर लो और उसमें मैसेज करो टीम को कि मुझे वर्कशॉप ज्वाइन करना है, वर्कशॉप की डिटेल्स मिलेगी, पे करो, रजिस्टर करो। ट्वेंटी फोर्थ मार्च को स्पेल जार होगा, मतलब स्पेल जार का वो प्रतिक्रिया सिखाई जाएगी कैसे होता है क्या होता है, इससे बेनिफिट क्या होगा। भाई दीदी हम तो बाहर से खरीद सकते हैं, पहली बात बाहर से आपको खरीदने में महंगा भी बहुत पड़ जाता है, और दूसरी बात ज़रूरी नहीं कि उस व्यक्ति ने स्पेल किया हो कि नहीं, ये भी हो सकता है उसने एक साथ सारी बॉटल्स बना ली है बल्क में और जो है स्पेल प्रॉपर से कास्ट नहीं किया हो, और ये भी पॉसिबिलिटी है कि एक का स्पेल दूसरे को लग जाए, दूसरे का स्पेल तीसरे को लग जाए, अट्रैक्ट करना है शीना को, यहाँ पर रीना आ जाए, तो वो प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकती है, है ना। तो इसीलिए अगर आपको सीखना है उससे क्या होगा, घर बैठे खुद बना सकते हो, ठीक है, खुद घर बैठे बना सकते हो, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करना पड़ेगा। और जो इतना लेने के लिए, खरीदने के लिए दो दो तीन तीन चार चार हज़ार पे करना है, उससे अच्छा तो तुम लोग बहुत कम प्राइस में नौ नौ सौ निन्यानवे रुपये में सीख लोगे तीन स्पेल जार्स बनाना। और मे बी इन फ्यूचर तुम लोग दूसरों के लिए इसको बना सकते हो, दूसरों के लिए भी तुमको अगर तुम्हारे इंटेंशन साफ हैं, प्योर है, तो तुम दूसरों को भी बनाकर सेल कर सकते हो ना, बना के दे सकते हो। तो इट्स अप टू यू, ठीक है। ज्वाइन करना है तो डिटेल स्क्रीन पर है, गो थ्रू कर लेना, दिया गया नंबर है व्हाट्सअप का, उस पर जाकर रजिस्टर करना है आपको, बस जाके टीम को पूछना है, पे करना है, स्क्रीनशॉट भेजना है, रजिस्टर आपको मिल जाएगा डिटेल्स, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. आप लोगों के लिए यूनिवर्स मुझे बताएं full moon की इफेक्ट, full moon का इफेक्ट बताएं क्या होगा हर राशि पे, एरीज से लेकर मीन तक बताएं। दीदी बाकी राशियों का क्या? अरे भाई स्टार्टिंग राशि एरीज होती है, आखिरी राशि मीन होती है, सीरीज होता है ये। बाबू बहुत कुछ सीखना है तुमको, ठीक है, धीरे धीरे सीख जाओगे। अभी दीदी को फॉलो किया है ना तुम लोग, धीरे धीरे सीख जाओगे, दीदी सिखा देगी सब। <laughs> एक दिन आती हूँ एस्ट्रोलॉजी सिखाऊंगी तुम लोगों को बैठ के। <laughs> धीरे धीरे बोलोगे दीदी ये स्टडी वाला चैनल बन गया है अब, वो tarot reading का चैनल नहीं बना है, ठीक है। अब सबसे पहले मैं एरीज राशि यानी कि मेष राशि की बात करूंगी। मेष राशि वालों, आप लोगों के लिए full moon का इफेक्ट क्या होगा? आपके कुछ पुराने चैप्टर्स या अध्याय क्लोज होंगे, जिस चैप्टर्स में आप अभी तक अटके हुए हो, कोई कार्य है जो पूरा नहीं हो रहा है, कोई काम है आपका जो कंप्लीट नहीं हो रहा है, अटका हुआ है बहुत समय से, वो कार्य आपका पूरा होगा। और इस कार्य को पूरा करने में ये भी पॉसिबिलिटी है कि अगर आप चलो विदेश यात्रा अगर बहुत समय से अटकी हुई तो विदेश यात्रा भी पॉसिबल है।
यहाँ पर लव रिलेशनशिप में कोई बाधा आ रही थी, कोई बहुत लंबे समय से इश्यूज आ रहे थे, वो सॉल्व होने वाले हैं। तो बेसिकली आप किसी ऐसे चैप्टर को क्लोज करोगे जो अधूरा है, कोई कार्य अधूरा है, कोई पढ़ाई का कोर्स अधूरा है, तो उसे कंप्लीट करोगे, ठीक है। ये एनर्जीज फिफ्टीन डेज की होती हैं, ठीक है। तो ये फिफ्टीन डेज में होगा कि जो कार्य अधूरे हैं, जो किस्सा अधूरा है, आप उसे पूरा करेंगे, ठीक है। अब बात करूंगी वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों, समय का भैया चमक चमक उठा है, अचानक से वक्त बदलेगा, वक्त का पहिया बदलता नजर आ रहा है, लक चेंज होगा। यहाँ पर सडनली आप जो है चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से सरप्राइजिंगली फील करेंगे, ठीक है। ऐसी एनर्जी है समझो जहाँ पर आपको अचानक से चीज़ें अपने फेवर में वर्क करती नजर आएंगी, या आपको जो है किसी चीज़ को लेकर बहुत सेटिस्फैक्शन फील होगा, आपको लगेगा हाँ फाइनली ये चीज़ हो गई, ये मुझे करना था और फाइनली मेरी मन की ये इच्छा पूरी हो गई। लाइक आपका कोई ऐसा कार्य है जिसके लिए आप बहुत समय से वेट कर रहे थे, कोई सरप्राइजिंग सरप्राइज एनर्जी बन जाएगी, ठीक है, कोई सरप्राइज मिल सकता है यहाँ पर। ले, लेकिन वो चीज़ बहुत सडन होगी, ऐसा नहीं है कि आप प्लान कर रहे हैं कि अरे अभी होगा अभी होगा और आस लगा कर बैठे, नहीं, अचानक से होगी। कोई अचानक से गुड न्यूज़ होगी, या अचानक से बहुत कोई पुराना फ्रेंड है जिससे बहुत समय से मिलना था, मिला नहीं या मिली नहीं, वो अचानक से आकर आपसे मिल जाएंगे, ठीक है। अचानक से जिस इंसान से परेशान थे, जिस दुश्मन से परेशान थे, वो देखोगे बीमार पड़ गया <laughs> फॉर नो रीज़न, तो आप खुश हो जाओगे, बोलोगे चलो अच्छा हुआ बीमार पड़ गया। तो इस तरीके की कोई घटना घटित होगी जिससे काफ़ी सरप्राइज हो जाएंगे और बोलेंगे अरे वाह ये बढ़िया हो गया, एकदम से मैजिक हुआ, ठीक है। सो अब अगर मैं बात करती हूँ, एक सेकेंड, ये वृषभ हो गया, ठीक है। अब मैं बात करूंगी मिथुन राशि की, मुझे कुछ लगा एकदम से। अब मैं बात करूंगी, ओके वृषभ हो गया ना, अब मिथुन राशि की करूंगी, जेमिनी जेमिनी राशि की। जेमिनी राशि के लिए अगर मैं बात करूं तो जेमिनी राशि वालों भाई आपके इंट्यूशंस बहुत बढ़ने वाले हैं, बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे आपके इंट्यूशंस। आपको आपकी थर्ड आई से सब कुछ दिखना शुरू हो जाएगा। थर्ड आई मतलब ऐसा नहीं कि एकदम से आंख बन जाएगी और सब दिखना शुरू हो जाएगा। बेसिकली आप अपने लाइफ में जहां पर अटके हुए हैं, कंफ्यूज्ड हैं, उस कंफ्यूजन से बाहर निकलेंगे। कहीं ना कहीं आप ये समझ लो जो इंट्यूशन आपको लाइक कंफ्यूज कर रही थी ना कि कल तक आपको समझ में नहीं आ रहा था फ्यूचर में क्या होगा क्या नहीं होगा, या ये व्यक्ति जो है, अब कई बार होता है ना कि हमारे दिमाग में थॉट चल रहा है कि यार पता नहीं क्यों मन में फीलिंग आ रही है, ये ना पीठ पीछे मेरे बात कर रहा होगा, ये ना मेरे को कुछ गलत बोल रहा है, पता नहीं क्यों मेरे को वो फीलिंग आ रही है। तो वो फीलिंग्स जैसे होते हैं ना, उसको क्या कहते हैं, इंट्यूशन। वो हमारी इंट्यूशन आ रही है, तो वो इंट्यूशन आपकी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। कोई आपके लिए कुछ गलत कर रहा है, अच्छा कर रहा है, आपको एक अच्छी इंट्यूशन आ जाएगी तुरंत से कि भाई ये चीज़ ना मेरे साथ ऐसी हो रही है, ये समझ लो एक पावर है, इसका बस इस्तेमाल सही से करना है आपको। प्लस इस टाइम फ्रेम में आप स्टूडियस भी बहुत हो जाएंगे, पढ़ाई वढ़ाई में मन बहुत लगेगा, स्पिरिचुअलिटी की और इंटरेस्ट बहुत बढ़ जाएगा, पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा आप जो है घुस जाएंगे। और इस टाइम फ्रेम में आप जो है बहुत ज़्यादा समझो दान धर्मी भी हो जाएंगे। ये दौलत भी ले लो, ये शौहरत भी ले लो, मगर ले लो, सब कुछ मेरा, I don't know, बाकी का गाना तुम ढूंढ लो, ठीक है। सो बेसिकली आपकी टीचिंग एनर्जी भी बढ़ रही है, मदरली एनर्जी भी बढ़ रही है, और इंट्यूशन तो आपके स्ट्रांग हो ही रहे हैं भयंकर लेवल पे, ठीक है। सो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कर्क राशि वालों, भाई कर्क राशि वालों full moon का इफेक्ट आपके ऊपर कुछ खास अच्छा नहीं है, ओवर थिंकिंग बढ़ा रहा है, ये आपकी बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग बढ़ जाएगी। ऐसे में थोड़ा सा रेस्ट ज़्यादा करने की मतलब रिक्वेस्ट है। जब भी ओवर थिंकिंग ज़्यादा हो रही है तो रेस्ट करो, रेस्ट करो। रेस्ट क्यों करना है दीदी, पहले ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, रेस्ट करेंगे तो और ओवर थिंकिंग होगी। नहीं, समटाइम्स आपको अकेले बैठ के समझने की कोशिश करना होगा कि ये पर्टिकुलर सिचुएशन क्यों घटित हुई, इसमें आपका रोल क्या था, आप क्या कर सकते थे जो आपने नहीं किया। बहुत सी चीज़ें प्रोज एंड कॉन्स तब समझ में आती है जब हम मोबाइल और टीवी को साइड में फेंक देते हैं। मतलब टीवी को सच में उठा के फेंक मत देना, मोबाइल मत तोड़ देना, बट जब हम टेक्नोलॉजी को साइड लाइन कर लेते हैं, बंद कर देते हैं, तब जाके हमारी लाइफ में ना कुछ हम अकेले में बैठ के एकांत में लेकर, एकांत में बैठकर सो पाते हैं, वो नहीं सो पाते क्या बोला, अब सही आराम से समझ पाते हैं हमारी लाइफ के प्रॉब्लम्स क्या है। एक्चुअली ना मैं एक थॉट में चली गई जब मैं आप लोगों के लिए बात कर रही थी ना, तो मैं इसलिए फंबल कर गई क्योंकि मेरे दिमाग में ना एकदम से आया कि मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँ कि आप लोग टेन डेज़ का कोई विपासना के सेंटर्स होते हैं ना, वहाँ चले जाओ अगर आप लोगों को कुछ ज़्यादा रेस्टलेसनेस लगेगा और टाइम होगा तो, ठीक है। अगर टाइम होगा तो विपासना के बहुत सारे हर शहर में सेंटर्स होते हैं, आप यूट्यूब में चेक करो कहीं पे या गूगल पे चेक करो, मिल जाएगा। मुझे नहीं पता कहाँ होते हैं एग्जैक्टली, पर बहुत सारे होते हैं जहाँ पे टेन टेन डेज़ के ना ऐसे होते हैं जहाँ पे आप फ़ोन वोन साइड में कर दो, फ़ोन आपके ले लेते हैं और आपको वहाँ पे पूरा मेडिटेशन वगैरह सब प्रोसेस सिखाया जाता है, जो कि बहुत अच्छा होता है, हीलिंग होती है। So basically you need a healing और हेल्थ आपकी थोड़ी सी बिगड़ सकती है, तो ये नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए रहेगा, उसके बाद आप नॉर्मल हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप सोचेंगे पता नहीं मैं इतना क्यों सोच रही थी, पता नहीं मेरे को क्या हो गया, ठीक है, तो वो एनर्जी में आप आ जाएंगे। अब लियो राशि की बात करूँ, यहाँ पर लियो राशि राशि की अगर मैं बात करूँ तो लियो राशि वालों भाई कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा ही, आपकी सुंदरता भी बढ़ेगी, आकर्षण तो बढ़ेगा ही, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, सुंदरता बढ़ेगी, आकर्षण बढ़ेगी और साथ ही साथ प्रैक्टिकल और लॉजिकल भी बहुत हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाएंगे, लॉजिकल हो जाएंगे। पर इन सबके साथ थोड़ा सा अहंकार और गुस्सा भी बढ़ेगा, तो गुस्सा और अहंकार थोड़ा सा कंट्रोल कर लेना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें प्लस में मिल रही तो थोड़ी माइनस में भी हो रही हैं। सो बेसिकली भगवान आपको पावरफुल बनाएगा नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में। आपको लगेगा मेरे से बेटर तो कोई हो ही नहीं सकता, मैं ही वो अपुनिच कौन सा वो पिक्चर, वो कौन सा डायलॉग था, अपुनिच भगवान है, समथिंग लाइक that. तो वो वाली एनर्जी में मत आ जाना, अपुनिच भगवान नहीं है, भगवान को भगवान बने रहने दो, आप थोड़ा सा संभाल लेना। बाकी कार्य में सफलता मिलेगी, कोई भी काम कर रहे हैं उसमें बहुत अच्छे बेनिफिट्स और बहुत अच्छे फायदे होंगे। अब वर्गों की बात कर लेते हैं। भाई वर्गों का full moon का इफेक्ट ही वर्गों में गया तो वर्गों से क्या ही उम्मीद करनी। तो भाई कन्या राशि वालों बहुत शिकायतें करोगे, मेरी ज़िंदगी में मेरे से सब कुछ छीन लिया, इसने वो ले लिया, उसने वो ले लिया, इसने पेंसिल ली, उसने शार्पनर लिया, इसने मेरे बाल ले लिए, इसने मेरे कपड़े ले लिए, मेरी ज़िंदगी में ऐसा ही हुआ है, सब मुझसे कुछ ना कुछ लेते ही रहे हैं और मैं देती ही रही हूँ। आप खुद को दान धर्मी मानेंगे और आपको लगेगा मेरी ज़िंदगी में ना मैंने सिर्फ दिया ही दिया है, लोगों को मैं इतना प्यार देती हूँ और लोग फिर भी मेरे साथ गलत करते हैं। तो आप बिना वजह बहुत नेगेटिव रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आप बहुत नेगेटिव हो जाएंगे, फालतू फालतू में हर एक इंसान से आप कलेश करेंगे और सोचेंगे ये इंसान ने भी तो मुझसे सब कुछ छीना है। आई होगी घर में बाई भी ना, तो उस बाई को भी देख के सोचोगे हाँ ये बाई भी तो आती है पगार के लिए, अरे वो पगार के लिए काम करेगी ना, और क्या करेगी वो, नहीं देखा बिना पैसे तो वो पंखा भी ना साफ करे, देखा ऐसे होते लोग। तो आपका दिमाग एक अलग ही दुनिया में चल रहा होगा, तो उसको थोड़ा सा कंट्रोल करने की ज़रूरत है, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज ना दीदी की रीडिंग देख लेना, मोटिवेशन मिलता रहेगा, ठीक है।
सो बेसिकली कंप्लेनिंग नेचर और आलसी नेचर देखने को मिलेगा। आप बहुत आलसी हो जाएंगे, आलस इतना आ जाएगा कि ओ हो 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 हाय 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 हाय, ज़िंदगी मतलब मेरे से उठा नहीं जा रहा है, मेरी ज़िंदगी बहुत ख़राब है। एक्चुअली कुछ ऐसा हो नहीं रहा होगा दीदी, आपको क्या पता, मुझे तो ये दीदी भी ऐसी ही लगती है। अब तुम्हारा दिमाग ये चलेगा कि मेरे को ये दीदी का भी यही लगता है, तुम लोग मेरे लिए मेरे ही अगेंस्ट। पता चला ये full moon का इफेक्ट मेरे ही चैनल पे देखने को मिल रहा है, सारे वर्गों वाले आके मुझे ही बोल के जा रहे हो। हाँ ये दीदी का भी क्या है, दीदी भी तो नेगेटिव है, अलग ही अलग ही भलती दुनिया में ना आ जाओ, ठीक है। खुद को संभाल लेना, जो होता है अच्छे के लिए होता है। फालतू में दिमाग, वो बोलते हैं ना, दिमाग को ओवर ओवर थिंकिंग मत दो। और यहाँ पर नेगेटिव थॉट से बचने के लिए एक उपाय कहूँगी, सेल्फ अफर्मेशंस की प्रैक्टिस करो, पॉजिटिव अफर्मेशंस होते हैं ना, वो सुना करो, उससे बहुत बेटर लगेगा। हिंदू धर्म के हो तो हनुमान चालीसा का पाठ कर लो, उससे बढ़िया तो क्या ही हो सकता है, है ना। सो, अब मैं बात कर लेती हूँ, भैया वर्गो हो गया, अब मैं बात कर लेती हूँ लिब्रा की, ठीक है, तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों आपके पास आएगा पैसा ही पैसा, रोकड़ा नोट छपेगा नोट। <laughs> बेसिकली आपकी सेल्फ वर्थ बढ़ेगी और पैसा कहीं से अचानक से आता हुआ नजर आएगा। इन्वेस्टमेंट्स जो की हैं उसमें लाभ मिलेगा, ग्रोथ होगी, खुशी से झूम उठेंगे, अकेले में ही नाचेंगे, ऐसी पर्सनैलिटी बन रहे हैं। नेक्स्ट पंद्रह दिन में आप झूम झूम कर नाचेंगे, अपनी ज़िंदगी को मज़ेदार तरीके से जिएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि पैसा आने से ही जिएंगे, नहीं, आप बस इस तरीके का अवतार बनेंगे जिसमें आप आई मी माई सेल्फ बनेंगे और आपको लगेगा भाड़ में गई दुनिया, मुझे मेरी शर्तों पे जीना है, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, मुझे डिस्को जाना है मैं डिस्को जाऊंगा, मुझे मंदिर जाना है मैं मंदिर जाऊंगा, मुझे मम्मी के घर जाना है मैं मम्मी के घर जाऊंगा, मुझे बीवी के घर जाना है मैं बीवी के घर जाऊंगा। आप अपने मन की करेंगे और बोलेंगे भाड़ में गए सारे के सारे, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं। लाइक आप अपने आप से प्यार करेंगे और फुल सेल्फिश हो जाएंगे। आपको लगेगा बस मैंने बहुत सोच लिया सबके बारे में, इसकी उसकी सबके बारे में सोच लिया, अब किसी का बदला नहीं लेगा ये फैजल, अब सिर्फ अपने बारे में सोचेगा। तो फाइनली आपकी ज़िंदगी में आप अपनी वर्थ समझेंगे और अचानक से धन लाभ भी हो सकता है, पैसों में ग्रोथ होगी। थोड़ा सा यहाँ पे भी भेज देना, ठीक है, डोनेशन कर लेंगे, ठीक है। सो क्या लगा था दीदी रखेगी बिना वजह दीदी पे इल्जाम। सो, यहाँ पर अभी तुला के बाद की बात करें वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि आप लोगों का भी जबरदस्त समय आता हुआ नजर आ रहा है। मन खुश होगा, मन की कोई इच्छा पूरी होगी। मन की इच्छा पूरा पूरी होने का मतलब ऐसा समझ लो कि कोई जीनी आपके सामने आकर खड़ा हो गया और बोल रहा है मांगो क्या मांगते हो। और अब ऐसे में अगर आपने बोल दिया कि मेरी ज़िंदगी पता है बहुत बुरी है, मैं अपनी ज़िंदगी में सिर्फ गमों को लेकर चलता हूँ, तो बोलेगा तथास्तु, और आपको सारे गम मिल जाएंगे। फिर बोलना मत कि अरे ये क्या हो गया, दीदी ने तो बोला था ज़िंदगी बन जाएगी, मैंने तो ये भी कहा था जीनी घूम रहा है, जीनी के सामने सोच समझ कर बात करो। जीनी खड़ा है यानी कि मैनिफेस्टेशन के बादशाह हो आप, जो सोचोगे वो पाओगे। Next fifteen days self worth भी समझोगे, मन की कोई इच्छा भी पूरी होगी। और ध्यान रखना जीनी जो है आपके इर्द गिर्द घूम रहा है, यानी कि डिवाइन एनर्जीज इर्द गिर्द घूम रहे हैं, जो मांगोगे वो मिल जाएगा। आप जो है रोना धोना करोगे तो रोना धोना मिल जाएगा। और कोई प्रॉब्लम है, बहुत भयंकर लेवल पे फंसे हुए हो, कोई लीगल प्रॉब्लम है, कोई कंपटीटर परेशान कर रहा है, कोई एग्जॉशन दे रहा है, कोई आपको इरिटेट कर रहा है, तो आप उसको बहुत बढ़िया वाला सबक सिखाएंगे। ऐसी एनर्जी में आप आते नजर आ रहे हैं, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं धनु राशि वाले। हाय हाय, ये धनु राशि वालों के साथ क्या हुआ? धनु राशि वाले खुद को पूरी तरह से बदलते नजर आ रहे हैं। रीज़न, इतनी ठोकरें खा ली, इतनी मार खा ली, इतने लोगों के पत्थर खा लिए कि अब लग रहा है कि नहीं, अब खुद पत्थर बन गए। अभी तक तो आप दान धर्मी बने फिर रहे थे, अभी तक तो आपने बहुत प्यार किया लोगों के लिए, सबकी सेवा की, सबके पैर दबाए, सबके लिए झुके, जय राम जी की किया। बट अब आप वो अवतार बनेंगे नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में जहाँ पर आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा जो कोई भी कौन क्या करता है, किससे क्या मतलब है। बेसिकली लिब्रा और धनु राशि का हाल एक जैसा दिख रहा है। हाँ, आप बहुत हर्ट हुए हो, डेफिनेटली आप खुद को हील कर रहे हो। आप हर्ट हुए हो पास्ट की एक्टिविटी से। पास्ट में एक नहीं अनेकों लोगों ने आपको चोट पहुंचाई है, क्योंकि यहाँ पर जो मैं तलवार देख पा रही हूँ ना, एक की नहीं अनेकों लोगों की लगी है। परिवार ने एक घुसा दिया, फिर उसके बाद फ्रेंड्स ने आकर घुसा दिया, फिर उसके बाद पार्टनर ने आकर एक और घुसा दिया, फिर आई टीचर, टीचर ने बोला घुसा देते हैं, फिर बगल बगल में मेड्स वगैरह कोई घूम रही थी, उन्होंने सोचा हम भी क्यों मौका छोड़े, हम भी एक लगा देते हैं, हम भी लगा कर चले जाते हैं। तो ये हो गया धनु राशि वालों का हाल, जहाँ पर हर जगह से तलवारें ना एक एक करके घुसाते गए आपके पीठों पे, और जहाँ पर जगह ही नहीं बची, ऐसा हाल हो चुका। बट अब आपको आ रहा है गुस्सा, अब आपका दिमाग हिल गया, आप पूरी तरह से गुस्से में आ चुके हो और आपको लग रहा है बस अब बहुत देख लिया, बहुत कर लिया, तुम मेरे गहरे नत्थु गहरे आके सारे के सारे मेरी पीठ पे छुरा घुपाओगे, तुम लोग ने मुझे समझ क्या रखा है। तो अब आप बनेंगे वो पावरफुल और वो पत्थर इंसान जो बहुत ज़्यादा खुद में सक्षम, खुद में खुश, खुद में पावरफुल है, और अब आपको कोई हर्ट नहीं कर सकता, क्योंकि एक इंसान जब मर गया ना और उसके बाद उसने दोबारा एक नया जन्म ले लिया, तो वो बहुत कुछ सीख चुका है अपनी लाइफ से। उसने समझ लिया है कि उसकी पास्ट लाइफ में उसने क्या गलतियां करी है। अब वो होशियार रहेगा, अब उस वो स्मार्ट है। जब वो स्मार्ट नहीं है ना तो मतलब उसके बाद भी वो वही गलतियां कर रहा है ना, तो मैं क्या ही कहूँ फिर, तो मैं हाथ जोड़कर बोलते नहीं, मैं बोलूँ भगवान तुम्हारा क्या ही हो सकता है, मैं कुछ नहीं बोल सकती। बट बेसिकली आप इस कार्ड को बहुत नेगेटिव सेंस में शायद देख रहे होंगे, लेकिन मैं इस चीज़ को बहुत पॉजिटिवली देख रही हूँ। धनु राशि वालों, आप लोगों की होगी ट्रांसफॉर्मेशन नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में, आप अपना पूरा अवतार बदल देंगे, अपने आप को ऊपर से नीचे चेंज करेंगे और आपके मन के ख्यालों में भी बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे। जो लोगों ने आपकी ज़िंदगी में जहर गोला परेशानियां दी, इस बार वो सारे चाकू निकाल कर पीठ से आप उन्हीं की गर्दन पे मार देंगे, ऐसी पर्सनालिटी बनेगी। यानी कि बिना वजह आप किसी को जाके मारेंगे नहीं, तकलीफ नहीं देंगे, लेकिन आपका ऐसा रहेगा कि ना मुझे प्रोवोक करो ना मैं तुम्हें तकलीफ दूंगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कैप्रिकॉर्न राशि की, मकर राशि की। मकर राशि वालों, एक मिनट रुको, मकर राशि वालों, आप लोगों के अंदर पॉजिटिविटी और हीलिंग बढ़ेगी। आप पिछले कुछ टाइम से अगर एग्जॉस्ट है, एंजाइटी थी, स्ट्रेस थी, तो वो बेटर होगी। यहाँ पर आपकी एंजाइटी ख़त्म होगी, आप होपफुल होंगे, पॉजिटिव होंगे, आपकी मन में एक तरीके की, एक बोलते हैं ना उजाला, एक कहीं से एकदम से रोशनी देख जाना, अंधकार में आप भी तक थे, अचानक से कहीं से रोशनी आ जाना, तो वो वाली एनर्जी है जहाँ पर अचानक से आपके फेस पे कोई लाइट मार रहा है, कोई रोशनी आ रही है। यहाँ पर हीलिंग की एनर्जी ज़्यादा है, किसी ट्रॉमा से आप हील्ड होंगे। हेल्थ की प्रॉब्लम बहुत लंबे टाइम से चल रही थी तो वो हेल्थ की प्रॉब्लम फाइनली सॉल्व होगी। यानी कि आप किसी तरीके की हीलिंग फेस करेंगे। आपको लगेगा कि चलो हम फाइनली हील हो गए, ठीक है। अब बात करें कुंभ राशि वालों की, एक्वेरियस राशि वालों की। कुंभ राशि वाले बड़े मूड स्विंग्स का सामना करेंगे भाई, बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होंगे। यहाँ पर ऐसा है कि एक पल एक पल कुछ, दूसरे पल कुछ, एक पल चिल्ला रहे हो उसी इंसान को दूसरे पल में आप प्यार करते नजर आएंगे, तो मूड स्विंग्स बहुत होंगे। पल पल में आपका मूड खराब होगा। इमोशनल बिना वजह बहुत होंगे, बार बार इमोशनल होंगे। पुरानी कोई बात याद करके इमोशनल हो जाएंगे, पिछले कुछ छूट गया है उससे इमोशनल हो जा इमोशनल हो जाएंगे, और किसी की बात सुनने से इनकार करेंगे। लाइक काइंड ऑफ ऐसी एनर्जी है जहाँ पर आप ऐसे है कि मुझे कुछ मत बताओ, मुझे कुछ सिखाओ मत, मुझे पता है तुमने क्या किया। लाइक किसी की लाइक अगर कोई माफ़ी मांग रहा है तो उसकी माफ़ी आप सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है, कोई आपको अपनी प्रॉब्लम एक्सप्लेन कर रहा है तो आप वो सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है। बेसिकली आप सुनने के मूड में नहीं होंगे, मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा है तो गुस्सा आ रहा है या इमोशनली बहुत लो फील करेंगे। ऐसे में मैं कहूँगी कि यार अगर मन बहुत हताश हो तो दो चीज़ें कर लो, या तो आप शिवलिंग को डेली जल अर्पित करो तो मन शांत हो जाएगा, और वहाँ पर बैठकर थोड़ा ध्यान करो, ओम का जाप करो, योगा कर सकते हो तो योगा करो। दूसरा मैं कहूँगी एम्प्टी स्टमक, छोटू सा टुकड़ा गुड़ का खाना शुरू करो, उससे भी बहुत लाभ होगा, मन थोड़ा सा जैसे विचलित हो रहा है वो बेटर लगेगा, ठीक है। और अब बात करती हूँ मीन राशि वालों के लिए, ठीक है। मीन राशि वालों, कंपटीटर्स का सामना बहुत करोगे, किसी तरह से खुद को बार बार एक्सप्लेन करते नजर आओगे। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में ज़रूरत से ज़्यादा ही खुद को डिफेंड करोगे, जहाँ पे ज़रूरत नहीं होगी ना वहाँ पे भी करोगे। नॉर्मली कोई फ्रेंड अगर बोल देगी यार अच्छी लग रही है, ये काला बस ड्रेस पे ड्रेस सूट नहीं कर रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है तुझे कुछ कलरफुल पहनना चाहिए, तो आप ऑफेंड हो जाएंगे और सामने वाले बोले खुद को देखा है, खुद कैसी लगी पड़ी है, मैंने तेरे को कभी बोला है तू काली लग रही है या ऐसी है या वैसी है, मुझे पता है कि मेरे को क्या कपड़े पहनने हैं। तो ये वो करके लाइक किसी तरह से आप ऑफेंड हो जाएंगे और खुद को ज़रूरत से ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे। मैं पास में फलाना मैंने ये किया था, तुमने तब मेरे साथ ये किया था, ये हो गया था, तो फालतू के मतलब बोलते हैं ना पछड़े इश्यूज, ऑफिस पॉलिटिक्स में फंस जाना, या लोग जो है बिना वजह ऐसा फील करना कि लोग आपको परेशान कर रहे हैं। हाँ, ऐसे मैं ये ज़रूर कहूँगी अगर कोई दुश्मन है तो उनसे थोड़ा बचकर चार सौ कदम दूर रहो, ठीक है। मस्ती मत करो कि नहीं मैं इसको सबक सिखाऊंगी, अब मैं भी क्या हूँ, मैं खुद को प्रूव करूँ, ये गलती मत करना, क्योंकि लेने के देने पड़ सकते हैं। ये वो टाइम नहीं है जहाँ पे आपको रिस्क लेना चाहिए। नेक्स्ट फिफ्टीन डे फिफ्टीन डेज में आप बिना वजह के फसाद में पड़ेंगे और बिना वजह ही खुद को बार बार डिफेंड करेंगे, खुद ही एक्सप्लेन करेंगे, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं होगी। एडवाइस, शांत रहो, शांत रहो और शांत रहो, उसके अलावा और कोई एडवाइस नहीं। मौन व्रत धारण कर लो। ज़रूरत से ज़्यादा किसी को एक्सप्लेन करने की नहीं ज़रूरत है कि आप क्या हो। ज़रूरत से ज़्यादा जल्दी तुरंत से किसी से भी नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल रहो, बोलो ठीक है बेटा आज तेरा वक्त कल मेरा वक्त, ठीक है, तभी चीज़ बनेगी। ओके, सो ये थी आप लोगों के लिए full moon की रीडिंग। अगर रीडिंग पसंद आई, मस्त वाला लाइक चिपका दो, ढेर सारा प्यार दे दो, और बाकी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिल जाएंगी। full moon के लिए ब्रेसलेट लिया कि नहीं लिया? नहीं लिया तो ले सकते हो, अमित सर का नंबर सामने स्क्रीन पे रखा है, ले लेना। मैं एक्चुअली ब्लू कलर का बनवा रही हूँ, ठीक है, अभी तक मेरे दिमाग में चल रहा है एक डिज़ाइन, तो मैं बनवाऊंगी, अभी अभी दिमाग में चल ही रहा है, तो वो डिज़ाइन जब मेरे दिमाग में क्लियर हो जाएगी तब मैं बनवाऊंगी। और आप लोगों को भी बनवाना है, कस्टमाइज़ करवाना है या बर्थ नंबर्स के हिसाब से, तो अमित सर का नंबर स्क्रीन पे है, उन्हें व्हाट्सअप करें।
और उनसे अपनी जो भी मन की इच्छा अनुसार जैसे बनवाना है बनवा सकते हैं, ठीक है। लंबी सी रीडिंग थी, अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर, ओम साई राम।